Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics academy में। आज हम शुरू कर रहे हैं electronics bsc 3rd year का लेक्चर फर्स्ट है ये। और अब से मैं कंटिन्यू, कंटिन्यू आपका चैप्टर वाइज यूनिट वाइज जो है पूरी electronics के धीरे धीरे टोटल वीडियोस आपको उपलब्ध करवाऊंगा। और मुझे ये लगता है कि electronics जो है वो समझने की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और कंपटीशन के अंदर इसके बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल्स जो हैं पूछे जाते हैं। तो bsc के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये और कंपटीशन के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये जो है आपकी जो ब्रांच है electronics physics की काफ़ी इंपॉर्टेंट है। bsc electronics के दो वीडियोस मैंने पहले भी डाले थे जो कि थ्योरम्स पर हैं, जो पहले यूनिट के अंदर ही आते हैं। यहाँ पर मैं उससे भी पहले बेसिक तौर पे, मतलब जहाँ से अपनी यूनिट की फर्स्ट यूनिट की शुरुआत होती है परिपथ विश्लेषण circuit analysis से, वहाँ से शुरू कर रहा हूँ। और सबसे पहले अपने सामने आते हैं किरचॉफ नियम। और किरचॉफ नियम पढ़ने से पहले हमें कुछ डेफिनेशंस पढ़नी होती हैं, यानी प्रतिबाधा क्या होती हैं, प्रतिबाधा कितने प्रकार की होती हैं, शाखा क्या होती है, क्योंकि circuit जब हमारे सामने आएगा तो उसके अंदर हम ब्रांच, लूप, node, ये सब चीजें हमें देखनी पड़ेंगी कि लूप क्या होता है, संधि क्या होती है, शाखा क्या होती है, किसमें क्या उसकी प्रॉपर्टी है, तो ही हम electronics को अच्छे से पढ़ पाएंगे और अच्छे से इसको समझ पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें पढ़ना है प्रतिबाधा। वैसे तो प्रतिबाधा के बारे में हम जानते हैं कि एक तो होता है प्रतिरोध। प्रतिरोध तो सिर्फ होता है कि किसी भी कंडक्टिंग वायर का या आप एक्सटर्नल प्रतिरोध अगर लगाते हैं, रेजिस्टेंस लगाते हैं, तो वो प्रतिरोध है। लेकिन अगर circuit के अंदर, परिपथ के अंदर प्रतिरोध के साथ साथ इंडक्टर, कैपेसिटर यानी कि प्रेरकत्व, धारिता आदि ये सब चीजें जुड़ी हुई हो तो ये टोटल मिलके circuit में जितना अवरोध पैदा करते हैं उसे आप इंपीडेंस या प्रतिबाधा कहते हैं। अब प्रतिबाधा जो है electronics के अंदर दो प्रकार की होती हैं। एक तो होती है रेखिक प्रतिबाधा। रेखिक का मतलब है जैसे ओम का नियम होता है कि जब वोल्टेज और करंट में जो ग्राफ खींचा जाता है वो एक सरल रेखा प्राप्त होती है, उसी प्रकार अगर प्रतिबाधा के अंदर से धारा प्रवाहित की जाए और उसके सिरों पे विभवांतर के मध्य एक ग्राफ खींचा जाए तो एक सरल रेखा प्राप्त होती है। तो इस प्रकार की प्रतिबाधा को आप रेखिक प्रतिबाधा कहते हैं, लीनियर इंपिडेंस कहते हैं। ये प्रतिबाधा जो है किसमें होती है, जैसे प्रतिरोध आर होता है, प्रेरकत्व होता है, संधारित्र होता है, इनकी प्रतिबाधाएं जो है वो क्या होती हैं, रेखिक होती हैं। लेकिन डायोड है, ट्रायोड है, अर्धचालक डायोड है, सेमीकंडक्टर जो डायोड होते हैं, उनकी प्रतिबाधाएं रेखिक नहीं होती क्योंकि उनमें ग्राफ जो है वो रेखीय प्राप्त नहीं होता, अरेखीय प्राप्त होता है। फिर होती है एक बाइलैटरल इंपिडेंस, द्विपार्श्विक प्रतिबाधा।
कि यदि प्रतिबाधा के अंदर से आप धारा की दिशा बदल दें, मान लीजिए पहले एक डायरेक्शन में धारा फॉलो की आपने प्रतिबाधा में और फिर आप धारा की दिशा को बदल दें यानी पलट दें, तो उस प्रतिबाधा का मान अगर चेंज नहीं होता है तो ऐसी प्रतिबाधा को हम बाइलैटरल इंपिडेंस कहते हैं, द्विपार्श्विक प्रतिबाधा कहते हैं। ये किन किन में होता है? आर, एल, सी आदि जो है ये तो आपकी एक द्विपार्श्विक प्रतिबाधाएं होती हैं, लेकिन जो डायोड होता है, ट्रायोड होता है, सेमीकंडक्टर डायोड होता है, इनके अंदर क्या होता है, धारा की दिशा बदलने से प्रतिबाधा का मान है वो चेंज हो जाता है। तो ये प्रतिबाधाएं जो है वो क्या नहीं होती, बाइलेटरल प्रतिबाधाएं इनमें नहीं होती हैं। अब आता है अपने पास ब्रांच, शाखा क्या होती है कि जो आपका नेटवर्क है, आपका परिपथ जाल है, उसका वह भाग जिसमें धारा का मान क्या रहे, कांस्टेंट रहे, नियत रहे, उसे हम कहते हैं ब्रांच कहते हैं, शाखा कहते हैं। अभी मैं आपको डायग्राम दिखाऊंगा तो आपको समझ में और आ जाएगा कि कहाँ पर ब्रांच है, कहाँ पर node है और कहाँ पर लूप है। तो ए बी, बी सी और सी डी ये जो है वो शाखा कहला, कहलाएंगे, अपनी ब्रांच कहलाएंगे अपने डायग्राम के अंदर। संधि या node, जाल में जिस बिंदु पर दो या दो से अधिक शाखाएं मिलती हों उसे आप क्या कहते हैं, node कहते हैं, संधि कहते हैं। बी और सी आदि पॉइंट जो आपके होंगे इस डायग्राम में वो क्या कहलाएंगे, संधि या node कहलाएंगे। और पास होता है, एक लूप होता है, काफी इंपॉर्टेंट है ये दोनों चीजें। किरचॉफ के नियम जो है वो संधि और पास पर ही लागू होते हैं, इसी के इनका उपयोग होता है। तो परिपथ में धारा का वह बंद पथ, इसके लिए क्लोज पाथ होना जरूरी होता है। पास में बंद पथ जो कुछ शाखाओं के द्वारा बना होता है उसे आप क्या कहते हैं, उसे आप पास या लूप कहते हैं। ए बी एफ ए, ये जो क्रम वाइज मैं आप अभी आपको डायग्राम में इसकी सहायता से, डायग्राम की सहायता से आपको बताऊंगा कि कहां पर ब्रांच है, कहां पर संधि है, कहां पर पास या लूप है। तो इस परिपथ जाल में आप देखिए कि शाखा कहां पर है। शाखा मैंने आपको बताया था कि जाल का वो भाग जिसमें धारा का मान नियत रहता है उसे आप क्या कहते हैं, शाखा कहते हैं। यानी इसमें A B, B C, C D ये सब क्या है, ये ब्रांच कहलाती हैं, परिपथ की शाखाएं कहलाती हैं। फिर आप, मैंने आपको बताया कि संधि, संधि क्या बताई मैंने आपको कि जहां पर वो बिंदु जहां पर दो या दो से अधिक ब्रांचेज मिलती हैं, ये भी ब्रांच हैं, ये भी शाखाएं हैं, दो या दो से अधिक ब्रांच मिले उन्हें आप क्या कहेंगे, संधि कहेंगे, node कहेंगे। तो ये जो पॉइंट आपको बी दिखाई दे रहा है, ये बी पॉइंट, ये भी एक node है, ये सी पॉइंट है, ये भी एक क्या है, node है। यानी इन पे क्या है, दो या दो से अधिक ब्रांच जो है आके मिल रही हैं, ये क्या कहलाती हैं, नोड्स कहलाती हैं, यानी संधियां कहलाती हैं। और फिर मैंने आपको बताया पास, पास या लूप, तो परिपथ में धारा का वह बंद पथ, वह बंद पथ जो कुछ शाखाओं के द्वारा मिलकर बना होता है उसे आप क्या कहते हैं, पास कहते हैं। जैसे कि ए B F A ये जो आपका ये पूरा जो लूप है, ये लूप कहलाएगा, ये पास कहलाएगा, जो क्या है, धारा का वो बंद पथ है, जिस जो कुछ शाखाओं के द्वारा मिलकर बना होगा। उसी प्रकार से B C E F B ये जो आपको दिखाई दे रहा है बीच वाला, ये जो पूरा का पूरा एरिया जो है, इसमें तीन शाखाएं हैं, एक बंद पथ के रूप में मैं बात करूं तो ये क्या कहलाएगा, एक पास कहलाएगा। तो ये कुछ डेफिनेशन थी। अब हम पढ़ते हैं किरचॉफ का नियम क्या होता है। किरचॉफ के दो नियम होते हैं, बेसिकली आप जानते भी हैं क्योंकि ये ट्वेल्थ क्लास में थोड़ा बेसिक इसका आ जाता है कि किरचॉफ के दो नियम होते हैं, एक धारा का नियम है और एक वोल्टता का नियम है। तो किरचॉफ का प्रथम नियम या जिसे धारा का नियम भी बोला जाता है, ये क्या कहता है कि संधि पर जो आपकी, मैंने अभी आपको बताया कि जो node होती है, संधि पर मिलने वाली धाराओं का जो बीजगणितीय योग है वो हमेशा क्या होगा, शून्य होगा। जो भी धाराएं संधि पर आके मिलती हैं, चाहे वो संधि से जा रही हो या संधि पर वो आ रही हो, उन सभी का बीजगणितीय योग जो है वो क्या होता है, जीरो होता है, यानी समेशन आई बराबर जीरो। तो ये हमारे पास एक डायग्राम है जिसके अंदर हम, ये हमारी node है ओ, यहाँ पे आई वन करंट अंदर आ रही है, आई टू जो बाहर जा रही है, आई थ्री अंदर आ रही है, आई फोर बाहर जा रही है और आई फाइव जो है वो अंदर आ रही है। तो इसके लिए चिन्ह परिपाटी का अपने को ध्यान रखना आवश्यक है। तो दोनों नियमों में चिन्ह परिपाटी ही हमें ये समझने में उपयोगी होगी कि हमें किस प्रकार से इनका योग करना है। तो प्रथम नियम तो काफी सिंपल है, लेकिन सेकंड नियम जो है उसमें अगर हम चिन्ह परिपाटी का ध्यान नहीं रखते हैं तो हमारे इक्वेशंस है वो गलत हो जाती हैं और हम न्यूमेरिकल्स जो है अपने रिजल्ट अपने नहीं मिला पाते हैं। तो चिन्ह परिपाटी क्या है, जो संधि पे आने वाली धाराएं हैं, यानी जो संधि पे आ रही हैं बाहर से, उनको हमेशा प्लस में लिया जाता है। जैसे आई वन आ रही है तो ये प्लस में लिया जाएगा, I three अंदर आ रही है तो ये प्लस में लिया जाएगा, आई फाइव है वो अंदर आ रही है तो ये भी क्या लिया जाएगा, प्लस में। और जो संधि से दूर जा रही हैं उन धाराओं को लिया जाता है नेगेटिव, यानी कि आई फोर को नेगेटिव लिया जाएगा और आई टू को नेगेटिव लिया जाएगा। और इन सब का जो टोटल योग है वो क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो आई वन प्लस का है क्योंकि अंदर आ रही है, आई टू माइनस का है क्योंकि बाहर जा रही है, आई थ्री प्लस का है अंदर आ रही है, आई फोर माइनस का है क्योंकि ये बाहर जा रही है, और आई फाइव क्या है प्लस का क्योंकि ये अंदर आ रही है। इन सब का जो योग है वो क्या होगा, जीरो होगा। तो यहाँ से मैं पक्षांतरण करूं तो आई वन प्लस के आई थ्री प्लस के आई फाइव यहाँ आ जाएगा और पक्षांतरण से आई टू प्लस के आई फोर है वो दूसरी साइड में चला जाएगा। तो यहाँ से आप एक दूसरा स्टेप भी ले सकते हैं इससे किरचॉफ नियम का, इसमें जिसमें आप ये कह सकते हैं कि संधि पर आने वाली, संधि पर आने वाली I one I three I five है आने वाली है, संधि पर आ रही है, और आई टू आई आई जो फोर है वो बाहर जा रहे हैं। तो संधि पर आने वाली धाराओं का योग बराबर होता है संधि से दूर जाने वाली धाराओं के। और अगर स्थायी धाराओं की बात करें, स्टेडी करंट की बात करें, जो अल्टरनेटिंग न हो, रेगुलर डीसी सप्लाई बैटरी के द्वारा circuit में हो रही है, तो उस कंडीशन में संधि के ऊपर इस node पे आवेश का कोई भी संचय नहीं होता है। यानी प्रति सेकंड जितना आवेश node पर आता है उतने उतना ही आवेश संधि से वापस चला जाता है। तो इस प्रकार से इसमें आवेश संरक्षण का पालन होता है और जो किरचॉफ का फर्स्ट नियम है वो आवेश संरक्षण के नियम पर ही आधारित है। तो दूसरा नियम है दोस्तों किरचॉफ का द्वितीय नियम, या जिसे वोल्टता का नियम भी कहते हैं, या जिसे केवीएल भी कहते हैं, Kirchhoff voltage law, या पास या लूप का नियम भी इसे कहते हैं, और ईएमएफ का नियम भी कहते हैं। काफी सारे नाम हैं इसके। तो इसका कथन देख लीजिए क्या होता है कि किसी बंद परिपथ में, हमेशा याद रखें कि जो किरचॉफ का द्वितीय नियम है वो हमेशा बंद परिपथ में ही लागू होता है, क्योंकि इसके लिए पास चाहिए और पास जो है वो क्लोज लूप ही होता है, क्लोज होता है। बंद परिपथ में विद्युत वाहक बलों का, विद्युत वाहक बल कौन से, जो वोल्टेज सोर्स आपने दे रखे हैं circuit में, यानी जो बैटरीज हैं, जो सेल्स हैं आपके, वो वोल्टता स्रोत हैं, उन्हीं के कारण जो विद्युत वाहक बल पैदा होगा उनकी बात हो रही है। विद्युत वाहक बलों का बीजीय योग, उन सब का टोटल प्रतिरोधों के सिरों पर, यहाँ पे मैंने सिंपल रखने के लिए प्रतिरोध लिए हैं, आप प्रतिबाधाएं भी ले सकते हैं, बस फर्क इतना होगा कि प्रतिबाधाओं का मतलब उसके अंदर बहुत सारे अवयव और भी जुड़े होते हैं। प्रतिरोधों के सिरों पर वोल्टता पतन, यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप होती है क्योंकि प्रतिरोध का काम होता है वोल्टेज को कम करना, उसमें हानि करना, धारा के मान को कम करना, तो ये वोल्टेज ड्रॉप होता है, तो विभव पतन के बीज योग के तुल्य होता है। यानी कि ये विभव पतन जो होगा इन पे दोनों पे, जैसे मान लिया आर वन पे मैंने वोल्टेज ड्रॉप वी वन मान ली और आर टू पे वी टू मान ली, तो इन प्रतिरोधों के सिरों पर जितना वोल्टेज पतन होगा उनका योग और जो वोल्टता स्रोत हैं इनका जो विद्युत वाहक बल है इनका योग क्या होते हैं, इनका बीजीय योग आपस में बराबर होता है। या आप इन सबका टोटल जीरो के बराबर भी ले सकते हैं, वो एक अलग कथन है, उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि उसमें क्या करना होता है। तो ये हमारे पास डायग्राम है जिसमें एक बैटरी मैंने यहाँ लगाई प्लस माइनस ई वन, और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है आर वन जिसका विभव पतन है वी वन, और आर टू रेजिस्टेंस है जिसका विभव पतन या वोल्टता पतन है वी टू, और ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है, और यहाँ पे लगा है एक दूसरी बैटरी ई टू जिसे वोल्टता स्रोत भी आप कह सकते हैं, प्लस से माइनस। और हम इस circuit में चल रहे हैं एंटी क्लॉकवाइज, ये याद रखें आप। तो चिन्ह परिपाटी पहले देख लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये किरचॉफ का द्वितीय नियम, और सारे न्यूमेरिकल, सारी जो आपकी प्रमेय हैं वो इसी आधार पे हल होंगी द्वितीय नियम की सहायता से। तो आपको इसमें याद रखने वाली बातें हैं कि किरचॉफ नियम में किस प्रकार से आपको धारा की दिशा लेनी है, किस प्रकार से प्लस माइनस लेने हैं। तो पहला जो चिन्ह परिपाटी है वो ये कहती है कि बैटरी या वोल्टता स्रोत, मैं बात कर रहा हूँ ई वन ई टू की, कि प्लस से माइनस सिरे पे, प्लस से माइनस सिरे की ओर, यानी प्लस से माइनस की ओर अगर आप जाओगे तो आपको जो इसका विद्युत वाहक बल है उसको लेना है नेगेटिव में। याद रखें, अगर आप प्लस से माइनस की ओर जा रहे हैं तो आपको इनका विद्युत वाहक बल नेगेटिव में लेना है and vice versa. Vice versa का मतलब होता है अपोजिट, यानी माइनस से प्लस की ओर अगर जाओगे सेल के लिए या बैटरी के लिए तो आपको उनका जो विद्युत वाहक बल है उसे क्या लेना होता है, <clears throat> धनात्मक लेना होता है, पॉजिटिव लेना होता है। दूसरी आपका है धारा की दिशा के संगत, यानी अगर आप धारा की दिशा में चल रहे हैं, जैसे हमने लिया कि ए वन ए से हम प्रारंभ करते हैं, हमारी एंटी क्लॉकवाइज धारा है, सॉरी क्लॉकवाइज अपनी धारा है और इसमें हम चल रहे हैं ए से बी, सी से डी होते वापस ए पे आते हैं। तो धारा की दिशा में अगर हम चलते हैं तो जो वोल्टता पतन है, वोल्टता पतन कहाँ होगा, आर वन और आर टू पे होगा। ये वोल्टता पतन धारा की दिशा में तो पॉजिटिव लिया जाएगा और धारा की विपरीत दिशा में क्या लिया जाएगा, नेगेटिव लिया जाता है। तो इस आधार पे हम समीकरण बनाते हैं। तो मान लेते हैं अपने ए से शुरू करते हैं और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मैं चल रहा हूं, आई धारा circuit में बह रही है। तो मैंने अभी आपको बताया कि आपको जो बैटरियां हैं आपकी, इनका जो टोटल है बीज योग एक तरफ लेना है और जो विभव पतन उनका योग एक तरफ लेना है। और किस प्रकार से लेना है कि देखिए ए से हम चलना शुरू करते हैं क्लॉकवाइज, तो ये अपने रास्ते में आ रही हैं, यानी हम जिस दिशा में चल रहे हैं उसी दिशा में आ रहे हैं, तो इनका वी वन प्लस ये भी वी टू हो जाएंगी, ये तो विभव पतन हो गया, दो ही हैं, इनको एक तरफ कर दो, बराबर का निशान लगाओ। फिर दूसरा नियम क्या था, आगे आगे बैटरी, और बैटरी के लिए क्या है, अगर बैटरी के प्लस से माइनस की ओर जा रहे हैं आप, अगर बैटरी के प्लस से माइनस की ओर जा रहे हैं तो आपको क्या लेनी है, उसका विद्युत वाहक बल ऋणात्मक लेना है, तो आ गया माइनस का ई टू। और जब यहाँ से चलते हुए जब आप यहाँ आओगे तो अब माइनस से प्लस की ओर जा रहे हैं, तो आपको क्या लेना है, बैटरी का विद्युत वाहक बल है प्लस का ई वन लेना है। यहाँ से आप पक्षांतरण करके इनका टोटल जीरो भी कर सकते हैं, यानी आप ये कथन भी हो सकता है किरचॉफ नियम का कि परिपथ में टोटल जो वोल्टताएं हैं विभव पतन का बीजीय योग है वो शून्य के बराबर होता है। अगर आप ऐसा करते हैं कि आप समीकरण जीरो के बराबर वाले लेके चलते हैं तो उसके लिए भी एक अलग कथन है, उसमें ये आपको अपोजिट लेने पड़ेंगे। फिर फिर आप प्लस से माइनस जाओगे तो अगर आप ये कहेंगे कि धारा की दिशा में चलने पर, जैसे हमने धारा की दिशा सिर्फ इनके लिए हमने बताई और इनके लिए अपने अलग संकेत काम में लिए, तो ये तो तब होता है जब हमें अलग अलग लिखना होता है योग। और अगर हमें एक ही समीकरण बनानी है बराबर जीरो के साथ, तो उसमें हम क्या करते हैं, धारा की दिशा में चलते हैं जब, तो प्लस से माइनस की ओर जाने पर इसको प्लस लेते हैं और माइनस से प्लस जाने पर इसको हम माइनस लेते हैं। तो दोनों में से आप कोई सा भी उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर अपनी जो समीकरण हम बनाएंगे वो हो जाएगी वी वन प्लस के V two minus E one plus के ई टू बराबर जीरो। ये इक्वेशन है वो इस पास के अंदर है। मैं आपको एक उदाहरण और देता हूं जिससे हमें और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अब हमारे पास एक अन्य उदाहरण है जिसमें हम दो लूप लेंगे। यहाँ पर देखिए आप कि A B C D E F, दो लूप हैं जिसमें एक बैटरी है ई वन यहाँ पे लगाई है प्लस माइनस, दूसरी बैटरी यहाँ पे लगी है प्लस माइनस ई टू। ये आर वन प्रतिरोध है, यहाँ आर टू प्रतिरोध है और यहाँ पर है प्रतिरोध है आर थ्री। तो पहले तो हम इन बैटरी की सहायता से हम धारा की दिशा को डिनोट कर देते हैं। बैटरी ई वन जो है उसके कारण धारा इस दिशा में चलेगी, तो ये I one आ गई यहाँ पर, और बैटरी ई टू है उसके कारण मान लेते हैं आई टू धारा चलती है वो यहाँ आ गई। यहाँ दोनों मिलती हैं और मिलके ये I three धारा बन जाती है जो I one plus I two के बराबर है। I three धारा I one plus I two के बराबर जो रेजिस्टेंस आर थ्री में से गुजरेगी और यहाँ पर आएगी I three यानी कि I one plus I two. फिर इस डायरेक्शन में ये आपस में वापस बंट जाएगी, आई टू इधर आ जाएगी और I one ऊपर चली जाएगी और ये दोनों सर्किट्स में वो क्या हो जाएंगे, कंप्लीट हो जाएंगे। अब मेरे को इसमें हम एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं, ध्यान दें दोनों में एंटी क्लॉकवाइज चल रहा हूँ। तो ये किरचॉफ नियम में आपको याद रखना है कि जब आपके पास दो या तीन पास हों, लूप हों, तो आपको उन दोनों तीनों में आपको एक ही डायरेक्शन में चलना है, या तो उन सब में आप एंटी क्लॉकवाइज चलें या उन सब में आप क्लॉकवाइज चलें। ऐसा नहीं है कि एक में आप एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हैं दूसरे में आप क्लॉकवाइज चलेंगे, तो नियम आपका ये लागू नहीं होगा। तो इसमें जो मैंने आपको दो नियम बताए थे, चिन्ह परिपाटी बताए थे, उसके हिसाब से हम इनमें अब इक्वेशन ज्ञात करते हैं। पहले मैं लेता हूं ये एक नंबर लूप जो है, यानी कि A D C B A, ये ऊपर वाला लूप जो है वो एंटी क्लॉकवाइज मैं इसमें ले रहा हूं। तो वही तरीका अपना जो इसमें आर वन are to है, इन पे विभव पतनों का योग जो है बराबर वोल्टताओं के बीजे योग के बराबर होगा। तो जैसे हम यहाँ से चलते हैं कि ए से चला मैं एक बार, मैं इसकी बात नहीं करूंगा, इनको तो बराबर में अलग लिखेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हम आए तो आई टू are to अपने पास आया, यहाँ पर क्या आया आई टू are to, लेकिन मैं इस दिशा में चल रहा हूं, मैं I one के साथ चल रहा हूं, यानी मैं इस लूप की बात कर रहा हूं, I one तो नीचे आ जाएगी, इस लूप की बात कर रहा हूं, लेकिन इसमें धारा की दिशा अपोजिट है, लेकिन मैं जा रहा हूं इस दिशा में और इस रेजिस्टेंस में धारा इस दिशा में आ रही है, यानी कि हमारी दिशा के विपरीत है। तो ये आई टू are to क्या हो जाएगा माइनस, यानी ये जो विभव पतन है यहाँ पर इन दोनों का मल्टीप्लाई ओम के नियम से V बराबर I R होता है, तो यहाँ पे V ही है ये, यानी we to कह सकता हूं मैं, लेकिन मैंने सिंपल रखने के लिए सिर्फ इसको आई टू are to का मल्टीप्लाई लिखा, तो माइनस आ जाएगा। फिर हम यहाँ पहुंचेंगे, यहाँ पहुंचेंगे तो ये यहाँ पे I one धारा और आर वन का मल्टीप्लाई, यानी कि उसी डायरेक्शन में कोई सामने से करंट नहीं है, तो ये प्लस में आ जाएगा I one are one बराबर, ये तो इतना ही रह गया क्योंकि दो ही अपने पास प्रतिरोध थे, बीजीय योग हो गया इनका। अब हमें लेना है वोल्टताओं का, यानी कि बैटरी की वोल्टताओं का। तो मैंने आपको बताया था कि जब आप माइनस से प्लस की ओर जाते हैं तो आपको क्या लेना होता है, जो वोल्ट विभव पतन है, सॉरी विद्युत वाहक बल है, वो प्लस का लेना होता है, तो प्लस का ये बना गया। और जब मैं यहाँ आऊंगा तो प्लस से माइनस की ओर जब हम जाते हैं बैटरी पे या सेल पे, तो आपको माइनस का ई टू लेना होता है।
और अगर आप सिर्फ धारा की दिशा में चल रहे हैं तो साथ साथ में ये यही समीकरण आ जाएगी, डायरेक्ट इसकी बातें होगी नहीं फिर। तो ये यहाँ से पक्षांतरण करेंगे और हमारे पास जो है ये फर्स्ट लूप की इक्वेशन अपने पास आ जाएगी। फिर बात करें दूसरे लूप की, तो दूसरे लूप में आप देख सकते हैं कि डायरेक्शन मेरे पास है डी ई एफ सी और डी वापस ये, यानी कि ये एंटी क्लॉकवाइज ही है। इसमें आप क्या करेंगे, यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं डी से, यानी डी से यहाँ आया तो आई थ्री आर थ्री आ गया है। यहाँ पर सामने से कोई धारा नहीं है, यानी कि हम जिस दिशा में जा रहे हैं उसी दिशा में इसमें बह रही है, तो प्लस का। और यहाँ से जब इसमें प्रवेश किया तो इसी दिशा में हम चल रहे हैं और इसी दिशा में इसमें धारा है, यानी कि आई टू आर टू ये भी प्लस का, तो यहाँ पे और बराबर क्या आएगा, ये जो बैटरी है इनका, तो बैटरी मैंने आपको पता है कि चिन्ह परिपाटी से माइनस से प्लस की ओर जाने पे क्या लेते हैं, प्लस का लेते हैं, तो प्लस का ए टू, और दूसरा इस लूप के अंदर कोई बैटरी है ही नहीं, तो यहाँ से पक्षांतरण किया और दूसरे लूप के लिए क्या आ गई, ये पास समीकरण आ जाती है। तो ये जो किरचॉफ का दूसरा नियम है, ये नियम आपका ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है, और पहला नियम जो है वो आपका आवेश संरक्षण पर नियम पर आधारित है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। इन्हीं की सहायता से जो थ्योरम्स हैं, अध्यारोपण प्रमेय हो, चाहे जाल प्रमेय हो, नेटवर्क है, थेवेनिन है, नॉर्टन है, या अधिकतम शक्ति संचरण, काफी प्रमेय है, सम, अति संभारण प्रमेय है, ये सभी प्रमेय जिनकी वीडियो मैंने दो एक की बना भी रखी है, तो ये सब प्रमेय जो है इन्हीं के आधार पर हल होंगे। जितने भी न्यूमेरिकल्स जो हैं वो इन्हीं चिन्ह परिपाटी के आधार पर आप हल कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि अब मैं regularly step by step unit में प्रत्येक टॉपिक में आगे से आगे चलता रहूंगा और डेली आपको वीडियो जो है इसकी मिलती रहेंगी, या कभी-कभी एक दो दिन का गैप आ जाए तो इंतजार करना, क्योंकि मैं काफ़ी क्लासेस की वीडियो बनाता हूँ। धन्यवाद।